Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सभी? आज मैं आप सभी को Haworthia zebra के केयर कैसे करनी है उसके बारे में बताऊंगी और इसे Zebra plant क्यों कहते हैं इसके बारे में भी बताऊंगी। ये एक सक्लेंट प्लांट है। ये साउथ अफ्रीका से ओरिजिन प्लांट वहाँ का है। आप देख सकते हैं इसमें अभी फ्लावरिंग हो रही है। ये अभी ये वीडियो मैंने दो बार शूट किया है। जब इसमें बिल्कुल ये फ्लावर बर्ड्स प्रिपेयर्ड हो रहे थे उस वक्त एक वीडियो शूट किया और जब इसमें फ्लावरिंग पूरी ब्लूम पर थी उस वक्त मैंने इसका वीडियो शूट किया है, तो वो आपको मैं आगे बताऊंगी। पहले मैं इस प्लांट का स्ट्रक्चर किस तरह से होता है वो आपको डिटेल में समझा दूँ। Haworthia जो प्लांट है ये एक स्मॉल सकलेंट प्लांट है। इसका साइज़ बस इतना ही रहता है, इससे ज़्यादा ये बड़े नहीं होते हैं। इसकी जितनी भी लीव्स होती है वो ग्रीन कलर की लीव्स होती है, ट्रायंगुलर शेप में लीव्स होती है और ये एक रोसेट के रूप में होती हैं। मीन्स आप कह सकते हैं कि लीव्स का एक क्लस्टर होता है, गुच्छा होता है जो सर्कुलर एक साथ ग्रो करता है। अब इसे Zebra plant इसलिए कहते हैं क्योंकि इसकी लीव्स के आउटर पर, लीव्स के नीचे जेब्रा आप देख रहे हैं, वाइट बम्प्स होते हैं, वाइट कलर के बम्प्स निकले होते हैं छोटे छोटे, जो जेब्रा लाइंस जिन्हें हम कहते हैं जेब्रा लाइंस की फॉर्म में होते हैं, वो इनकी लीव्स पर बने होते हैं, इसलिए इन्हें जो है हम Zebra plant भी कहते हैं। इस प्लांट का जो लीव्स होती हैं, जो रोजेट होता है वो 18 सेंटीमीटर तक लंबा हो सकता है और इसका जो डायमीटर होता है इस प्लांट का वो 6 इंच तक होता है। इसमें वाइट कलर के टेबुलर फ्लावर्स आते हैं, वाइट कलर के होते हैं, वो टेब्यूलर शेप में होते हैं और समर्स के एंड में या समर्स में, अभी जैसे मेरे इसमें जो फ्लावरिंग हो रही है वो समर स्टार्टिंग में मार्च में हो रही है। इसमें फ्लावरिंग इन्फ्लोरेसेंस खिलता है और जो इन्फ्लोरेसेंस इसमें जो खिलता है उसकी जो हाइट होती है वो वन फिट तक होती है। वन फिट लॉन्ग इसमें इसका जो स्टॉक निकलता है उसके ऊपर इसके फ्लावर्स निकलते हैं वाइट कलर के। इस प्लांट को Haworthia फैसिटा भी कहते हैं। फैसिटिया का मीन्स होता है, लैटिन में इसका मीन्स होता है लीव्स बैंड जो बने हुए हैं इस पे वाइट कलर के, तो उसका मीन्स होता है बैंड या स्ट्राइप्स जो बनी हुई हैं लीव्स पे, उनका मीन्स फैसिटिटा होता है। इस प्लांट की केयर कैसे करनी है, बाकी सर्कुलर प्लांट से ही थोड़ा सा डिफरेंट होता है। इसकी सॉइल आपको कैसे लेनी है, इसको वाटरिंग कैसे देनी है, इसके बारे में मैं आपको बताऊंगी।
तो हमें ध्यान रखना है जब भी इसकी लाइट जो इस रिक्वायरमेंट्स होती है वो ये फुल सन टॉलरेट कर लेगा। पर जैसा कि आप देख रहे हैं मेरे इस प्लांट की कुछ नीचे की लीव्स है जो आपको डार्क ब्राउन कलर की दिखाई दे रही होंगी और ऊपर की जो नई लीव्स हैं वो ग्रीन कलर की है। क्योंकि अभी समर भी समर सॉरी विंटर्स ख़त्म हुए तो विंटर्स में थोड़ा डॉर्मेंसी में चला जाता है तो उसमें उसके कारण भी इसकी लीव्स जो है ठंड के कारण थोड़ी रेड हो जाती है। और अगर आपकी पानी आप प्रॉपर नहीं दे रहे हैं तो भी इसकी लीव्स आगे की टिप्स जो है वो ब्राउन होके सूखने लगती है। प्लस अगर सनलाइट भी इसे ज़्यादा मिल रही है तो भी इसकी लीव्स जो है इस तरह से डैमेज हो जाती है, ब्राउनिश होने लगती है। क्योंकि प्रॉपर अगर ये हेल्दी प्लांट जो होता है उसकी लीव्स का कलर बिल्कुल डार्क ग्रीन होता है और उन पर वाइट कलर के बैंड्स बने होते हैं। तो जितनी भी ये नीचे की लीव्स है ये थोड़ी एज भी हो गई है, प्लस मुझे लगता है ये विंटर सॉरी हाँ विंटर्स के कारण थोड़ी सर्दियों में इसकी लीव्स जो थी वो थोड़ी सी डैमेज हुई है ठंड के कारण। तो ये काफ़ी सारे रीजन्स होते हैं इस प्लांट की लीव्स के इस तरीके से ब्राउन होने के। अब क्योंकि ये समर्स में फ्लावरिंग कर रहा है तो हमें इसकी समर्स में केयर करनी है। केयर के लिए इसकी सनलाइट को आपको ध्यान रखना है कि कुछ जो स्पाइसेस हो, होती हैं इनके जो फैमिलियर्स होते हैं सकलेंट्स के, वो फुल सनलाइट जो है बर्दाश्त कर लेते हैं, पर इसको आपको फुल सनलाइट में नहीं रखना है, उसके कारण इसके टिप्स ब्राउन हो जाएंगे, डार्क ब्राउन शेड के हो जाएंगे। तो आपको इसको सेमी शेड या सेमी ब्राइट लाइट में ही रखना है, ज़्यादा फुल सनलाइट में इसे नहीं रखना है। जहाँ भी आप रखें वहाँ इसे ब्राइट लाइट मिलती रहे। ये मेनली इंडोर में काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जाता है, तो आप इसे ब्राइट लाइट में इंडोर में रखें। ब्राइट लाइट और सेमी शेड पोजीशन जो है इस प्लांट के लिए काफ़ी अच्छी है, उससे इसकी लीव्स का कलर भी बिल्कुल ग्रीन बना रहेगा। तो आप इस बस इस बात का ध्यान रखें, फुल सनलाइट में ना रखें कभी भी। इसके लिए सॉइल जो आपको चाहिए वो वेल ड्रेन होनी चाहिए। जो भी आप पॉट यूज़ कर रहे हैं उसका ड्रेनेज होल हमेशा चेक करें, उसमें से पानी पूरा ड्रेन आउट हो जाना चाहिए, क्योंकि सकलेंट्स है ज़्यादा ज़्यादा पानी की इन्हें ज़रूरत नहीं होती है। तो आपको वेल ड्रेन पॉटी मिक्स इसमें यूज़ करना है। ये जब मैंने वीडियो शूट किया है तो तब इसमें फुल फ्लावरिंग हो रही है। इसमें काफ़ी सारे फ्लावर्स हैं जो ब्लूम कर चुके हैं और काफ़ी सारे नए फ्लावर्स जो अभी और प्रिपेयर्ड हो रहे हैं। तो ये मेरा सेकंड वीडियो था जो मैंने शूट किया था। बहुत ही सुंदर लगते हैं इसके जो भी फ्लावर्स आते हैं, काफ़ी छोटे-छोटे फ्लावर्स होते हैं। और स्टॉक में से इसमें दो ब्रांचेस निकली है, उनमें एक ब्रांच में तो अभी फ्लावर्स ब्लूम नहीं कर रहे हैं, पर दूसरी में काफ़ी सारे फ्लावर्स हैं जो ब्लूम कर चुके हैं। इसमें एक ही होता है कि जैसे नीचे के जितने फ्लावर्स ब्लूम कर चुके थे वो झड़ चुके हैं, तो नीचे की जो स्टॉक है उसके कुछ फ्लावर्स तो ब्लूम होने के बाद झड़ चुके हैं।
मैं आपको इसके लिए सॉइल मिक्स बता रही थी। आप इसमें एक पार्ट रिवर सैंड मिक्स करें और प्लस वो जो गार्डन सॉइल हम यूज़ करते हैं वो एक पार्ट आप इसमें खाद का ज़रूर डालें, कंपोस्ट आप कुछ भी यूज़ कर सकते हैं। प्लस इसमें आप ना एक पार्ट परलाइट्स और पारस को कोरस सैंड जो आती है वो भी यूज़ कर सकते हैं। परलाइट्स काफ़ी हेल्पफुल रहते हैं सकलेंट्स के लिए। इस प्लांट को आप जब भी पानी दें तो इसके जो फॉयलेज है, जो इसकी पत्तियाँ हैं, जो रोजेट है, उनके ऊपर पानी आपको नहीं देना है। आप जब भी पानी दें डायरेक्ट मिट्टी में पानी दें। इसकी पत्तियों के ऊपर अगर आप पानी देंगे तो वो गलने लगेंगी। प्लस क्योंकि ज़्यादा पानी की ज़रूरत होती नहीं है, सिर्फ आपको महीने में जब भी विंटर्स है तो महीने में एक बार ही आपको पानी देना है और समर्स में जब भी मिट्टी ऊपर से सूख जाए तभी हमें इसे पानी देना है। तो सोक एंड ड्राई मेथड हमेशा यूज़ कीजिए इन इस तरीके के पौधों के लिए, वो काफ़ी हेल्पफुल रहता है। इससे क्या ओवर वाटरिंग से प्लांट की प्लांट बच जाता है, प्लस रूट रॉट भी नहीं होता है। तो जब भी ऊपर की अच्छी खासी लेयर दो से तीन इंच की लेयर सूख जाए तभी हमें इसे पानी देना है। ये जो प्लांट है बहुत ही स्लो ग्रोइंग सकलेंट प्लांट्स है, इसे ज़्यादा फर्टिलाइज़र की ज़रूरत नहीं पड़ती है। बहुत वक्त लगता है इसको ग्रो करने में, इसमें काफ़ी स्लो ग्रोइंग सा है। इस प्लस इसकी रिपोर्टिंग जब भी आप करें, जब भी क्राउडेड हो जाए, क्राउडेड मीन्स जब भी इसके बेबी प्लांट्स मदर प्लांट से निकले और वो पॉट आपका फिल दिखे, पूरा भरा हुआ लगे, जैसे कि आप अभी इसमें देख सकते हैं मेरे इस मदर प्लांट के साथ दो या तीन बेबी प्लांट्स भी है जो मैंने आपको दिखाए हैं पॉइंट आउट करके आगे। तो मेरे इस पॉट में अभी स्पेस है, वो बेबी प्लांट्स अच्छे से ग्रो कर सकते हैं। मैं इन्हें अभी सेपरेट नहीं करूँगी जब तक कि वो पूरे मेच्योर ना हो जाए। और प्लस आपको जब भी रिपोर्टिंग करनी है, आप स्प्रिंग अर्ली समर्स में इसकी रिपोर्टिंग कर ले, वो ज़्यादा अच्छा रहता है ताकि इस पौधे को बिल्कुल भी शौक में नहीं जाता है। प्लस आपको करना क्या है, समर्स में जब भी आप इसको अर्ली समर्स या स्प्रिंग में आप जब भी इसको रिपोर्ट करें तो इसमें फ्रेश सॉइल मिक्स करें, साथ में कंपोस्ट यूज़ करें ताकि प्लांट अच्छे से ग्रो करे और थोड़ा सा बड़ा कंटेनर यूज़ करें। आप चाहे तो मदर प्लांट को सेम कंटेनर में रख रख के उसकी सॉइल चेंज कर सकते हैं। प्लस उसके जो सकलेंट्स जो बेबी प्लांट्स ग्रो हो रहे हैं उन्हें आप सेपरेट कर सकते हैं, उन्हें रूट, उनकी आराम से रूट डिवाइड हो जाती है, उनको आप दूसरे कंटेनर में लगा सकते हैं। इसको प्रोपोगेट करने के लिए आप, मैंने जो मेथड बताए हैं, एक तो बेबी प्लांट्स को आप डिवाइड कर लें मदर प्लांट से, उसके थ्रू आप इसे प्रोपोगेट कर सकते हैं। दूसरा मेथड इसका है, इसमें फ्लावर्स में सीड्स भी प्रोड्यूस करते हैं ये फ्लावर्स। तो अभी मेरे जो प्लांट में मैंने उसमें चेक किया है, उसमें अभी तक सीड्स नहीं आए हैं। मे बी नेक्स्ट ईयर जब ये फ्लावरिंग करे तब उसमें सीड्स आए। प्लस आपकी स्टेम कटिंग भी कर सकते हैं। इनकी जो लीव्स है उन्हें आप मेच्योर लीव्स को कट करके उन्हें सॉइल में लगा लें तो उससे भी जो है नए प्लांट्स ग्रो हो सकते हैं।
एक मेन बात है कि आप इन्हें इंडोर लगा सकते हैं क्योंकि ये नॉन टॉक्सिक होते हैं ह्यूमंस और एनिमल्स दोनों के लिए ही। तो अगर आपके घर में चाइल्ड और पेट्स हैं तो आपको फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं है कि हम इन्हें इंडोर रखें तो कोई प्रॉब्लम होगी। ये बिल्कुल नॉन टॉक्सिक प्लांट्स हैं। तो फ्रेंड्स, आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मेरा एक और चैनल है, अगर आप चाहें तो उसे भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। मैंने उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऐड किया हुआ है, आप प्लीज़ उसे चेकआउट कीजिएगा। Thank you so much.